विधानसभा चुनाव नज़दीक हैं और यूपी में सभी राजनीतिक दल अपनी जीत का दम भरने के लिए हर तरह से मुमकिन प्रयास कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं उस पार्टी की जो मीडिया और इस राजनीति से काफ़ी दूर और अलग नज़र आती है। क्या वजह है वो भी इनसे जानेंगे। मैं बात कर रहा हूँ प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवपाल यादव हैं। उनके कुछ युवा नेता हमारे साथ मौजूद हैं और आज मैं उनसे चर्चा करना है। कुछ सवालों का पिटारा मेरे पास है और मैं जानूंगा कि आखिर 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर ये जो पार्टी है प्रगतिशील समाजवादी पार्टी, किस तरह की रणनीति बना रही है और किस तरह के वोटर हैं और किस तरह का ये बदलाव इस बार चुनाव में लाने वाले हैं। स्वागत है आपका टाइम 24 में। सबसे पहले तो नाम और पद बता दीजिए अपना।
मेरा नाम है मोहम्मद फरहान अंसारी, प्रदेश महासचिव अल्पसंख्यक सभा, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी।
सबसे पहले मुझे आप ये बता दीजिए कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी को किस तरह से वजूद में ला रहे हैं, कितना वोट बैंक प्रगतिशील पर होगा जो इस चुनाव में प्रभावी हो सकता है।
प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के पास में इस वक्त, इस समय इतना इस ज़िले में ही नहीं, पूरे प्रदेश में, जैसे कि पिछहत्तर ज़िले हैं और पिछहत्तर ज़िलों में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने इस तीन साल के अंदर सारे संगठन मजबूत कर लिया है पूरी पार्टी का, और ज़िला स्तर पर बूथ कैंपिंग चल रही है, डोर टू डोर जाके जो है वोटरों को समझाया जा रहा है, वोटरों को बताने की बात की जा रही है कि गठबंधन को ही आप लोगों को जो है।
कितने समय से जुड़े हैं आप और कितनी मेहनत कर रहे हैं, कितने वोटर होंगे ये बताइए।
बुलंदशहर में हमारे लगभग इस समय सभी सीटों पर संगठन है और और सभी सीटों पर हमारे पास बहुमत है, लेकिन सदर सीट जो बुलंदशहर से आती है उस पर हमारे पास लगभग बारह हज़ार का बहुमत है, जो इस बार हम इस गठबंधन को देंगे और आने वाले समय में मजबूती रहेगी। और गठबंधन तो जिस तरीके से चल रहा है और लोगों के पास जैसे जैसे हमारे पास बहुमत आ रहा है, अभी हम देखने को ये मिल रहा है कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के साथ में बहुत से लोग ऐसे हैं, ये युवा जो हमारे साथ जुड़ रहे हैं हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की नीतियों पर और उनके काम करने के तरीके पर।
तो जैसे प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी तो है नहीं मैदान में, तो युवा या फिर कोई भी वर्ग प्रगतिशील से क्यों जुड़ेगा और क्या कुछ उनको फ़ायदे होने वाले हैं, या प्रगतिशील की किस तरह की रणनीति होगी?
जी।
गठबंधन भी अगर जीत जाता है तो वो, क्योंकि गठबंधन है सपा से उनका।
प्रगतिशील समाजवादी का आपने पहले, अभी तो खैर ये अभी पार्टी बनी है, उससे पहले हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी सपा में थे और आपने सपा में देखा होगा जब जब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने काम किया, लोगों के भीत लोगों के पास जाके ज़मीनी स्तर पर लोगों को भीतर ला के अपने अंदर, तो आपने ये देखा होगा उस समय कि प्रगतिशील प्रगतिशील जैसे अब गठबंधन बन गया है, उस समय आपने ये देखा होगा शिवपाल सिंह यादव ने ज़मीनी स्तर पर इतना काम किया। अगर उन्होंने अपने विभाग के अंदर, जैसे पीडब्ल्यूडी विभाग उनके पास था, तो आपने आज रोडों का जाल देखा होगा, जिसे आज भारतीय जनता पार्टी अपना बताती है, जबकि ये सारा जाल जो है हमारे माननीय अखिलेश यादव और शिवपाल सिंह यादव का बिछाया हुआ है। तो अब लोगों के अंदर वही उत्साह जागा है कि दोबारा फिर से वो जैसे 2012 में सरकार आई थी और जिस तरीके से लोगों पर मेहनत हुई, विकास पर हुई, जैसा कि आपने देखा लैपटॉप भी बटे, साइकिलें भी दी, और बहुत विकास हुआ बच्चों के ऊपर, विद्यालय भी बने, नई नई जो है इंस्टीट्यूट तैयार हुए। तो अब इस बार लोगों ने यही मन बनाया है कि चाचा से और शिवपाल सिंह यादव से उसी तरीके से काम कराना है।
भाजपा सबका साथ सबका विकास का नारा देती है, आवास योजना के तहत मकान दे रही है, सिलेंडर उसने दिए, गैस कनेक्शन दिए, तो उस पर कितना इत्तेफाक रखते हैं माइनॉरिटीज़ के लिए, कुछ बताइए ज़रा।
अब आप ये बताइए कि सिलेंडर जो है, सिलेंडर का जो इन्होंने अपना दिया है कि सब्सिडी भी आ रही है, आज आज आप एक जगह ये बता दें कि सब्सिडी मिल रही हो। सिलेंडर जो पहले चार सौ कुछ रुपए का आता था, आज एक हज़ार से ऊपर जा रहा है। रसोई चलाने वाली जो महिलाएं हैं, उन महिलाओं को ढंग से रसोई चलाने को नहीं मिल रही है। वो लोग इतनी क्या नाम है पीड़ित हो चुकी हैं कि अपनी रसोई का तो देखो घर परिवार के अंदर महिला ही देखती है अपनी रसोई, और महिला ही इतनी परेशान है, वो कैसे अपने घर को चलाए। तो ये जो भारतीय जनता पार्टी के जो दावे हैं और ये जो इन्होंने शौचालय बनवाए, तो शौचालय में आप देखिए, शौचालय में शौचालयों का काम नहीं हो रहा है।
दावे कितने मजबूत हैं?
दावे तो बिल्कुल मजबूत नहीं है उनके। और ज़मीनी स्तर पर उन्होंने काम ही कौन सा किया है, करोड़ों करोड़ों रुपए के प्रोजेक्ट बता दिए, वो सिर्फ किताबों में है, पेपरों में है, लेकिन ज़मीनी स्तर पर कुछ नहीं है।
अच्छा।
दो करोड़ रोज़गार जो उन्होंने कहा भारतीय जनता पार्टी ने, आप मुझे बताइए कि साल में एक लाख ही रोज़गार उन्होंने दे दिया हो। उन्होंने अपनी जो विफलता पूरे प्रदेश ने देख ली है और पूरे प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी का जो सही चेहरा है, जो उन्होंने जातिवाद का फैला रखा है, वो सामने आ चुका है।
बारह हज़ार वोट पर दम भरने वाले प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के नेता हैं। एक और हमारे साथ नेताजी मौजूद हैं, युवा नेता हैं, इनसे भी जान लेते हैं किस तरह से ये पार्टी से जुड़े हैं और क्या सोच कर जुड़े हैं। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान गाजी, अल्पसंख्यक जिला अध्यक्ष बुलंदशहर।
जी। किस चीज़ से प्रभावित हुए हैं आप जो प्रगतिशील से जुड़े हैं?
बस मैंने जो था, पहले हम जाते थे लखनऊ वगैरह जैसे, तो एक हमारे भाई थे, जैसे हम जाते थे कभी लखनऊ, तो शिवपाल जी के जो एक तो विचार बहुत अच्छे हैं और लोगों जैसे हमें सुनने को मिलता था कि शिवपाल जी जो काम करते हैं कह देते हैं, वो काम में अटल भी रहते हैं अपने में। और हमने देखा कि उनके बहुत सारे काम ऐसे हुए जो लोगों ने कराए भी और काम हुए उनके।
अच्छा, तो उनके विचारों से आप प्रभावित होकर ज्वाइन किया आपने?
उनके विचारों से जी, मैं उनके विचार, शिवपाल जी यादव जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं, उनके विचारों से जो है मेरा मन बना पार्टी में जाना।
युवाओं को किस आधार पर जोड़ेंगे इस राजनीति में? जैसे अब चुनाव आने वाला है, समय भी कम है, किस तरह की तैयारी कर रहे हैं, किस तरह से युवा जुड़ेंगे, क्योंकि आप युवा नेता हैं, किस तरह से लुभाएंगे युवाओं को?
युवाओं को ये है जैसे कि लोग आते हैं हमारे पास भी आते हैं काम के लिए, युवा भी आते हैं और भी आते हैं सब लोग, तो उनका हम काम करते हैं और हमने काफ़ी संगठन जोड़ा भी है हमने। जब से हम पार्टी में जुड़े हैं तकरीबन तीन साल हो गए हमारी पार्टी को, और हमने काम भी बहुत किया है लोगों का, और युवा आते भी हैं और इंशाअल्लाह आगे भी हम अपना काम करते रहेंगे। पार्टी
किस तरह का संदेश देना चाहते हैं यूपी की जनता को?
यूपी की जनता को अब इस टाइम जो चल रही है, लहर चल रही है गठबंधन की, तो इंशाअल्लाह इससे जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं, उन्होंने हमें मीटिंग हुई थी, बताया था कि भाई आप जो है पब्लिक को जोड़ो और इंशाअल्लाह जो आपका काम होगा वो हम यहाँ से काम आपका रुकेगा नहीं, कहीं भी होगा।
चलिए, तो ये थे प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के युवा नेता, जिनका साफ तौर पर कहना है कि ज़मीनी स्तर पर प्रगतिशील मेहनत कर रही है, युवाओं को जोड़ रही है, चुनाव नज़दीक है और मुद्दे जो हैं उन्हें भुनाने को लेकर ये क्षेत्र में घूम रहे हैं। इसी क्रम में आज ये बुलंदशहर के खुर्जा विधानसभा में यहाँ पहुँचे हैं, खुर्जा विधानसभा में, और यहाँ फ़िलहाल बैठक करने आए थे और चुनाव पर रणनीति इन्होंने बनाई है। और इनका साफ तौर पर कहना है कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी जो है वो ज़मीनी स्तर से मेहनत कर रही है, जितना समय हुआ है उससे अधिक संख्या में इनके पास वोटर हैं और कहीं ना कहीं उन वोटरों का आने वाले 2022 विधानसभा चुनाव में प्रभाव पड़ने वाला है। अपने सहयोगी शमसुद्दीन सैफ़ी के साथ में हामिद सैफ़ी, टाइम 24 न्यूज़, बुलंदशहर।
गांव से शहर तक, राजनीति से सियासत तक, सिनेमा से खेल जगत तक, जनता झेल रही है महंगाई की मार। क्या पाक को मिलेगा जवाब? जनता खिलाएगी कमल या उठाएगी हाथ? किसके सर पर सजेगा सियासी ताज? खबर हमारी दिखाएगी आपको हकीकत।
प्राइम 24News, जज्बा सच दिखाने का।